जस्मानक नो कॉम्पेटिशन पार्ट 2.0 ऐसा के एपसन मैंने क्यों लीग काया आपको बताऊंगा सो लेट्स गो फॉर वीडियो एंड अगर ने तो चानल को सब्सक्राइब करें फुल तक वीडियो वाज करना तभी आपको पता चलेगा लाव थांडर 还वम पर हमको नौ व्हुश राने में थोड़ी देरी है मैंको लगता है कि नौ वाव थांडर यालबुम पर आपको लगता है है कि जस्मानक इस नौ सोंग्स पर क्या आमको सफॉप्राइज को मिलेगा तो चलो मैं आपको दिखाता हूं अपने जस्मानक का है लाउ थांडर आलबम के बट मैं आपको बता दो तो आपको नॉर्मली लग रहा होगा कि ज़स्मान के पहले याईलबम जैसा ट्रेक लिश्ट होगा, ये भी ट्रेक लिस्ट बढ़ सब यतमानक क्रेंट का जो लोध अनुदर ड्रेक लिस्ट जो रेलीक्स होगा वह थोड़ा डिफिकल्ड होने वाली थाइन कैसे लोग जो सोच रहे होंगे कि इस लोध लो थांडर पे बहुत ही कम सॉंग ट्रैक लिष्ट है अनुदर एल्बम के जरी है तो मैं आपको बता दो तो इस एल्बम के जो सॉंग्स होंगे उसका जो रेलेक्स लेंथ होगे वह कुछ अधिक मिनट के होंगे लाइक तीन से चार मिनट के सॉंग्स होंगे एड़ कैसरे जो लोग सोच रहे होंगे की इस एल्बम के जो ट्रैक लिष्ट हो बहुत एक कम है अनुदर एल्बम के जरी है तो मैं आपको बताद दो तो जसमानक इस सॉंग के एल्बम्स ट्रेक्स पे बहुत ही अच्छा वर्क कर रहे हैं खास बात हमको इस ट्रेक्स के लग रही है विकॉज जसमानक कुछ नकुछ अपने सॉंग्स के अंदर पे हमको सप्राइज देने वाले हैं जिसको किसी भी फैंस को नहीं पता जब आल्बम् लोग सुनोगे तो आपको एक सप्राइज देखने को मिलेगा लाव थांडर आल्बम पे जसमानक की नो कॉम्पेटिशन वाली बात इससे हो जाते कि जसमानक निस एल्बम पे इंगलिस सॉंग्स भी देने वाले जो कि किसी और सिंगर मतलब की कुछ हटके ही करने वाले हैं बाकि जसमानक का एक सप्राइज देखने को मिलेगा बाकि इस एल्बम पे कोई कॉल अबरेशन हमको अभी तक तो देखने को नहीं मिला बाकि देखते हैं जसमानक ने अगर सप्राइज रखा होगा कि जसमानक का कॉल अबरेशन को तो मैं को नहीं बता बाकि आपको इसके बार में क्या कहना है कमेंड करेंडर नहीं तो चानल को सब्सक्राइब करें थांक यू